जय हिंद दोस्तों, आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं टेरिटोरियल आर्मी भर्ती के बारे में। आप सभी को बता दें, TA Army भर्ती के तरफ से एक नई नोटिस आप सभी के लिए रिलीज किया गया है। तो आज की इस वीडियो में जानेंगे कि जो नई नोटिस आपका रिलीज किया गया है उसमें क्या जानकारी दिया गया है टेरिटोरियल आर्मी के तरफ से। और आप सभी को पता है TA ARMY का जो भर्ती का इंतजार है काफ़ी सारे स्टूडेंट कर रहे हैं, क्योंकि टेरिटोरियल आर्मी का जो भर्ती है यानी कि TA ARMY का जो लास्ट वैकेंसी है 2019 में आपका आया था और अभी आप सभी को पता है 2023 चल रहा है, तो लगभग जो है चार साल आपका जो है कंप्लीट होने वाला है। और अभी तक इन चार सालों में कोई भी TA ARMY के तरफ से भर्ती आपका रिलीज नहीं किया गया है। हालांकि इसके पहले 2019 के पहले आप सभी को पता होगा प्रत्येक साल जो है टेरिटोरियल आर्मी का भर्ती आता था, लेकिन यहाँ पे चार साल से जो है आपका TA ARMY का भर्ती नहीं आ रहा है। और इसको लेकर काफ़ी सारे स्टूडेंट का भी सवाल आ रहा था कि TA ARMY की नई भर्ती कब आएगा, क्योंकि इस बार जो है आप सभी को पता है अग्निवीर आर्मी का भर्ती जो है ऑलरेडी आपका आ चुका है, जिसका एग्जाम भी कंप्लीट हो चुका है, लेकिन TA ARMY की भर्ती जो है अभी तक आपका रिलीज नहीं किया गया है। तो चलिए सबसे पहले तो देख लेते हैं कि एक नोटिस जो है TA ARMY के तरफ से आपका रिलीज किया गया है सेंट्रल गवर्नमेंट के तरफ से। यहाँ पर देखेंगे ये रहा नोटिस, और इस नोटिस के बारे में भी कुछ स्टूडेंट का सवाल आ रहा था कि ये कैसा नोटिस है। तो यहाँ पर देखेंगे ये जो आपका नोटिस है सेंट्रल गवर्नमेंट यानी कि केंद्र सरकार के तरफ से रिलीज किया गया है, और TA ARMY में जो है कुछ परिवर्तन को लेकर जो है ये नोटिस है, यानी कि TA ARMY में कुछ बदलाव किया गया है उसको लेकर ये नोटिस यहाँ पे रिलीज किया गया है। तो दोस्तों आप सभी को बता दें, इस नोटिस को अगर आप सभी पूरा देखेंगे तो इस नोटिस में जो फ्रेशर कैंडिडेट है यानी कि जो आप लोग हैं जो कि फॉर्म इसमें भर्ती में जाना चाहते हैं, वैसे कैंडिडेट के लिए इस नोटिस में कोई भी अपडेट नहीं दिया गया है। इसलिए मैं इस को वीडियो, इस टॉपिक पर जो है मैं वीडियो नहीं बना रहा था। हालांकि ये नोटिस चार दिन पहले ही आपका रिलीज किया गया था, आज से चार से पाँच दिन पहले, लेकिन इसमें आप लोगों के बारे में जो है जानकारी नहीं दिया गया है। इस नोटिस को अगर आप सभी ध्यान से देखेंगे तो इस नोटिस में जो पहले से जॉब कर रहे हैं वैसे कैंडिडेट का जो है यहाँ पे कुछ प्रशिक्षण होने वाला है, उसको लेकर जो है यहाँ पे नोटिस रिलीज किया गया है। तो यहाँ पे कुछ प्रशिक्षण होने वाला है उसको लेकर यहाँ पे दिया गया है, जैसे कि नौरोहन प्रशिक्षण, वार्षिक प्रशिक्षण। तो ये जो अपडेट है ये आप लोगों के लिए नहीं है, यानी कि इस नोटिस को अगर आप सभी पूरा देखेंगे तो इसमें जो फ्रेशर कैंडिडेट है या जो नई भर्ती होने वाला है उसको लेकर कोई भी जानकारी नहीं दिया गया है। तो यहाँ पे हालांकि TA ARMY के तरफ से जो है काफ़ी दिन बाद कोई अपडेट यहाँ पे देखने को मिला है, क्योंकि इसके पहले चार साल से जो है कोई भी अपडेट TA ARMY के तरफ से नहीं आ रहा था। हालांकि TA ARMY का जो एक सर्विसमैन का भर्ती है जो पहले से इंडियन आर्मी में थे उनके लिए तो वैकेंसी काफ़ी सारे रिलीज किए गए, लेकिन फ्रेशर कैंडिडेट के लिए कोई भी भर्ती अभी तक नहीं आया है।
और इस नोटिस में भी आप लोगों के भर्ती के बारे में कोई भी जानकारी नहीं दिया गया है। इसमें जो प्रादेशिक सेना आप सभी को पता है TA ARMY, इसमें जो पहले से जॉब कर रहे हैं वैसे कैंडिडेट के लिए अपडेट दिया गया है। तो दोस्तों आप सभी को यहाँ पे बात करें कि आखिर TA ARMY की जो नई भर्ती है वह कब आएगा और क्या इसके नियम में बदलाव होने वाले हैं। तो देखिए दोस्तों, TA ARMY का भर्ती तो आ जाना चाहिए अभी तक, क्योंकि काफ़ी दिन से वैकेंसी नहीं आ रहा है, लेकिन अभी तक ऑफिशियली कोई भी अपडेट नहीं आया है कि कब तक जो है आपका भर्ती रिलीज किया जाएगा। और जहां तक बदलाव की बात करें तो आप सभी को पता है अग्निवीर आर्मी में जो है काफ़ी सारे बदलाव किए गए हैं। पहले तो आपका चार साल का जॉब हो गया, उसके बाद पहले अब ऑनलाइन एग्जाम होने वाला है। तो TA ARMY में भी आपका बदलाव देखने को मिलेगा। तो TA ARMY में यहाँ पे बात करें कि सबसे पहले पीईटी पीएसटी होगा या एग्जाम होगा, तो इसके बारे में तो अभी जो है कोई भी ऑफिशियली अपडेट नहीं है, लेकिन इसमें आपको बदलाव देखने को मिलेंगे। और TA ARMY का भर्ती जो है बहुत जल्द आपकी आने की भी संभावना है, क्योंकि दोस्तों काफ़ी दिन से वैकेंसी नहीं आ रहा है। तो वैकेंसी कब तक आएगा? तो देखिए दोस्तों, यहाँ पे बात करें तो वैकेंसी हो सकता है कि आपको नेक्स्ट मंथ में यानी कि जून मंथ में जो है आपको भर्ती देखने को मिल जाए। हालांकि ये कोई कन्फर्म डेट आपको या मंथ नहीं बता रहे हैं, एक्सपेक्टेड डेट आप सभी को बता रहे हैं कि जून 2023 में भर्ती आने की संभावना रहेगा। और बहुत सारे बदलाव भी इसमें आपको देखने को मिलेंगे, यानी कि जो आपका ये भर्ती है इसकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया तो सेम ही रहेगा, लेकिन इसमें बहुत सारे चेंजेस जो है सिलेक्शन प्रोसेस को लेकर आपको देखने को मिल जाएंगे। तो जब भी इससे रिलेटेड कोई अपडेट आएगा आप सभी को इस चैनल पर वीडियो देखने को मिलेगा। फिलहाल अभी कोई भी ऑफिशियली जो है फ्रेशर कैंडिडेट की भर्ती को लेकर नहीं है। ये जो नोटिस है भारत का राजपत्र द गैजेट ऑफ इंडिया, ये जो है आप लोगों के लिए नहीं है, ये पहले से जॉब कर रहे हैं वैसे कैंडिडेट के लिए ये अपडेट है। तो दोस्तों आई होप आप सभी समझ गए होंगे। TA ARMY को लेकर कोई भी अपडेट आएगा ऑफिशियली तो आपको जानकारी इस चैनल पर देखने को मिलेंगे। और जहां तक नई भर्ती की बात करें तो नई भर्ती आपका बहुत जल्द होने वाला है। तो जब भी अपडेट आएगा आपको इस चैनल पर बताएंगे। कन्फर्म डेट अभी आपको कोई भी नहीं बता सकता है कि कब तक भर्ती आए। तो कोई भी सवाल हो कमेंट सेक्शन में बताइए। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।